दोस्तों नमस्कार, TGT pgt art gallery उन्नीस सौ चौवन में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे दादा साहब /फाल्के पुरस्कार के बारे में। तो दादा साहब /फाल्के पुरस्कार की बात जैसे आप लोग देख रहे होंगे, यहाँ पर आपके स्क्रीन पर होगा कि दादा साहब /फाल्के पुरस्कार, ये इसकी शुरुआत कब हुई, पहले तो हम इसके बारे में जान लेते हैं। तो इसकी शुरुआत हुई थी 1969 में। कब हुई थी? 1969 ईस्वी में। और प्रथम दादा साहब /फाल्के पुरस्कार किसको प्रदान किया गया था? तो अभिनेत्री देविका रानी को। किसको दिया गया था? देविका रानी। ये आपको बिल्कुल क्लियर होना चाहिए कि दादा साहब /फाल्के पुरस्कार की शुरुआत कब हुई और किसको दिया गया? देविका रानी को। ये बिल्कुल आपको क्लियर होना चाहिए। आगे हम बात करते हैं कि पचासवें दादा साहब /फाल्के पुरस्कार किसको दिया गया था, जो पचासवां था। पचासवां जो है अमिताभ बच्चन को दिया गया था। और इक्यानवे, जो इक्यानवा दादा साहब /फाल्के पुरस्कार है, ये आपके स्क्रीन पर दिख रहा होगा, रजनीकांत को दिया गया है। और ये फिल्मी दुनिया का सबसे, फिल्मी दुनिया का सबसे बड़ा क्या है? तो प्यारे दोस्तों, मैं बात कर रहा था दादा साहब /फाल्के पुरस्कार की। इक्यानवा आपको मालूम हो गया, पचासवां मालूम हो गया, अमिताभ बच्चन को दिया गया था। इक्यानवा किसको दिया गया? ये दिया गया रजनीकांत को। अच्छा, इसमें दिया क्या जाता है, अब इसके बारे में हम थोड़ा चर्चा करते हैं। तीन पॉइंट हैं। एक तो स्वर्ण कमल, जिसे गोल्ड लोटस कहा जाता है, दिया जाता है। दूसरा है आपका एक शॉल, एक शॉल प्रदान किया जाता है। तीसरा पॉइंट है दस लाख रुपए नगद इसमें प्रदान किए जाते हैं। किसमें? दादा साहब /फाल्के पुरस्कार में। ये आप बिल्कुल क्लियर करना। इसके साथ साथ मैं आगे बात करता हूँ, इसकी जो शुरुआत थी उसे मैंने शुरू में बता दिया आपको, लेकिन फिर भी आपके लिए दोबारा रिवीजन करवा दूँ। 1969 में इसकी शुरुआत हुई थी दादा साहब /फाल्के पुरस्कार की। और अभिनेत्री थी, किसे दिया गया था पहला? अभिनेत्री। और किसको दिया गया था? देविका रानी को ये पुरस्कार प्रदान किया गया था। और फिल्मी दुनिया का सबसे बड़ा पुरस्कार दादा साहब /फाल्के पुरस्कार को माना जाता है। ये आपको बिल्कुल क्लियर होना चाहिए। एक चीज़ इसके साथ साथ मैं आपको और बता देता हूँ, जो आप लोग जान लीजिए। इस वीडियो को आप लोग लास्ट तक पूरा देखना। इस समय जो 2021 का अवार्ड चल रहा है, 2021 का अवार्ड चल रहा है, कौन से नंबर का है फिल्म अवार्ड? तो ये 67 नंबर का है, 67 नंबर का है। और ये जो अवार्ड दिया जा रहा है 2020 के ना दे करके 2019 में जितनी फ़िल्म बनी थी या जो भी कुछ हुआ था, उसके लिए दिया जा रहा है। 2020 का इसलिए नहीं दिया जा रहा है कि इस समय कोरोना काल था, इसलिए इसको कट कर दिया गया है। अभी 2019 में बनी फ़िल्मों के लिए या 19 उसमें जो है बेस्ट एक्टर के लिए, अभिनेत्री के लिए ये अवार्ड प्रदान किया जा रहा है। तो ये भी आपको बिल्कुल क्लियर होना चाहिए। 2021 में जो भी फ़िल्म अवार्ड प्रदान किए जा रहे हैं 2019 में बनी हुई फ़िल्मों के लिए प्रदान किए जा रहे हैं। धन्यवाद। अब आपको मिलते हैं अगली वीडियो में।